हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं स्टूडेंट बोर्ड परीक्षा 2024 में गणित में अच्छे नंबर कैसे लाएं। सो स्टूडेंट वीडियो का पूरा देखिएगा ताकि आपको पता चल सके कि बोर्ड एग्जाम 2024 में गणित में आपको अच्छे नंबर किस प्रकार से मिलेंगे। सो स्टूडेंट आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो स्टूडेंट सबसे पहले आपको क्या करना है, बुक में क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले सर्वप्रथम कोई भी चैप्टर का क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले उस चैप्टर में दिए गए फार्मूलों को याद करें। स्टूडेंट जैसे कि आप सपोज करिए आप चैप्टर नंबर फर्स्ट को हल करने जा रहे हैं, यानी कि उसमें जो क्वेश्चन दिए गए हैं उनको हल करने जा रहे हैं, तो उनको हल करने से पहले स्टूडेंट आपको एक बात का विशेष ध्यान रखना है कि आपको क्या करना है, उसमें आपको देख लेना है कि कौन-कौन से फार्मूले दिए गए हैं, उनके सभी फार्मूलों को आपको याद कर लेना है। उसके बाद स्टूडेंट आपको क्या करना है, उसी चैप्टर के यानी जिस चैप्टर को आप सॉल्व करने जा रहे हैं उसी चैप्टर के उदाहरण को हल करें। यदि आप उसी चैप्टर के उदाहरण को हल कर लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस प्रकार के क्वेश्चन हैं और किस प्रकार से सॉल्व करना है। आपको क्या करना है, पहला पहला तो सभी फार्मूले याद कर लेने हैं उस चैप्टर के, उसके बाद क्या करना है, उस चैप्टर के उदाहरण सॉल्व करने हैं। उसके बाद स्टूडेंट आइए आगे देखते हैं हमें क्या करना है। जब स्टूडेंट हम फार्मूला याद कर लेंगे और उदाहरण को सॉल्व कर लेंगे तो उसके आगे अब हमें क्या करना है, अब उसी चैप्टर के सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करें। यानी कि जिस चैप्टर का हमने फार्मूला याद किया है और उदाहरण सॉल्व किया है उसी चैप्टर के सभी क्वेश्चन को अब हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। आइए स्टूडेंट अब हम आगे देखते हैं जिस प्रकार से हमने सबसे पहले चैप्टर का फार्मूला याद किया, उसके बाद क्या किया, उदाहरण को सॉल्व किया, उसके बाद जितने भी क्वेश्चन दिए थे उनको सॉल्व किया। उसी प्रकार से ठीक अगले चैप्टर में अप्लाई करना है। क्या करना है, इसी प्रकार से सभी चैप्टर के सभी क्वेश्चंस को एक बार अवश्य हल करें। यानी कि जैसे मान लीजिए अब हम दूसरा चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं तो दूसरे चैप्टर में हमें क्या करना है, जितने भी फार्मूले हैं उनको याद करना है, उसके बाद उसके जितने भी एग्जाम्पल हैं उसको क्या करना है, हल करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, सभी क्वेश्चंस को एक बार अवश्य ही हल करना है। सो स्टूडेंट आइए अब हम आगे देखते हैं आगे हमें क्या करना है। तो इस प्रकार से हमें करना है, गणित को एक दो घंटा प्रतिदिन अवश्य पढ़ें। यानी कि क्या करना है, गणित के जितने भी क्वेश्चन होंगे उनको कम से कम एक दो घंटा डेली हमें क्या करना है, प्रैक्टिस करना है, यानी कि गणित के क्वेश्चंस को हल करना है। उसके बाद स्टूडेंट आगे देखते हैं, एक बार सभी चैप्टर के सभी क्वेश्चंस को हल करते समय इंपॉर्टेंट ट्रिक अवश्य नोट कर लें। यानी कि जब स्टूडेंट आप सारे क्वेश्चन को हल करेंगे तो उसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ट्रिक और जो इंपॉर्टेंट फार्मूले यूज होते हैं जो कि यूनिक होते हैं, बुक में नहीं दिया गया होता है, उनको क्या करना है, आपको एक कॉपी पर अवश्य ही नोट कर लेना है। इससे आपको क्या होगा, रिवीजन के समय आसानी होगी। उसके बाद स्टूडेंट आपको क्या करना है, सभी इंपॉर्टेंट फार्मूले सभी इंपॉर्टेंट फार्मूलों का शॉर्ट नोट्स आपको बनाना है। यानी कि जैसे मान लीजिए चैप्टर नंबर फर्स्ट में जितने फार्मूले दिए गए हैं, उसके बाद चैप्टर नंबर सेकंड में, इसी प्रकार से जितने भी चैप्टर होंगे सभी चैप्टर में जितने भी इंपॉर्टेंट फार्मूले होंगे उनका क्या करना है, आपको शॉर्ट नोट्स बनाना है, ताकि एग्जाम के टाइम पे आप फार्मूलों को आसानी से रिवीजन कर सकें और कम से कम समय में मैक्सिमम आउटपुट निकल सके। उसके बाद स्टूडेंट आगे आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर के दो से तीन क्वेश्चन पेपर को अवश्य हल करें। यानी कि जो भी आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं, दो से तीन सेट क्वेश्चन पेपर को आपको हल करना है। इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि किस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं, आपको किस प्रकार से अधिक से अधिक क्वेश्चन को हल करना है और कितने समय में आप कितने क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। तो इन विशेष बातों का आपको ध्यान रखना है कि एक फार्मूलों का शॉर्ट लिस्ट नोट्स अवश्य बनाना है, ताकि जब एग्जाम के समय या फिर कुछ दिन बीत जाने के बाद बीच बीच में आपको क्या करना है, फार्मूलों का रिवीजन करना है। बिना फार्मूले के आप मैथ्स नहीं लगा सकते। उसके बाद स्टूडेंट आइए आगे देखते हैं। तो आगे आप यहाँ देख सकते हैं क्या दिया गया है। बीच बीच में आप सभी को फार्मूलों का रिवीजन करते रहना है, यानी कि आपने जितने भी अपने नोट्स में फार्मूलों को लिखा है उसको क्या करना है, कुछ दिन पश्चात आपको बीतने के बाद रिवीजन करते जाना है। तो इससे क्या होगा, आपके माइंड में सारे फार्मूले आपको याद रहेंगे और आप क्वेश्चन को आसानी से हल कर ले जाएंगे। उसके बाद स्टूडेंट क्या है, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हल अवश्य करें। यानी कि जैसे कि आप मान लीजिए क्वेश्चन पेपर देख लिए, दो से तीन सेट यानी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देख लिए, तो आपको पता चल जाएगा कि किस प्रकार के क्वेश्चन हमारे इंपॉर्टेंट हैं, किस प्रकार के बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। तो आपको क्या करना है, उस प्रकार के सारे क्वेश्चन को हल करना है। तो इससे क्या होगा, आप बोर्ड एग्जाम में अच्छे नंबर ला सकते हैं। तो स्टूडेंट इन विशेष बातों का आपको ध्यान रखना है। तो इस प्रकार से आपको क्या करना है, बोर्ड एग्जाम 2024 की अच्छे तरीके से तैयारी करनी है। सो स्टूडेंट वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो को नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहें।